हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि GUI में हम बटन के थ्रू एक विंडो से कोई नया विंडो कैसे क्रिएट कर सकते हैं और हम उसको कैसे अपने प्रोग्राम में रिलेट कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो पिछले प्रोग्राम में हमने बटन को लेवल्स के साथ कनेक्ट किया था, यहाँ पे हमको न्यू विंडो क्रिएट करनी है। तो सबसे पहले हम हमारे पास एक बटन का होना ज़रूरी है। तो पिछले जो प्रोग्राम हमने किया था उसमें हमने ये सारी चीज़ें करी थी, राइट, कि एक लेवल लिया था और ये क्या एक्शन परफॉर्म कर रहा था, ये कुछ ऐसा कर रहा था कि जब हम इसको क्लिक करें तो ये हमारा चेंज हो रहा था। बट अब हमको ये नहीं करना, इसके जगह पे हमको कुछ नई विंडो क्रिएट करनी है। तो हम सबसे पहले एक लेवल ऊपर रहने देते हैं, बटन भी रहने देते हैं, ये लेवल हटा देते हैं, राइट। ओके, एल टू जो है नहीं तो इसलिए यहाँ पे एल टू कॉन्फ़िगर ही नहीं हो रहा, तो मैं ये फंक्शन भी हटा देता हूँ फ़िलहाल के लिए, राइट। अब न्यू विंडो क्रिएट करनी है तो मैं लिखूँगा डिफाइन, एक फंक्शन कोई ले लो, F U N C one function, और इस फंक्शन के अंदर हमने क्या करना है, न्यू विंडो क्रिएट करनी है। तो मैंने एक टॉप नाम का विंडो बनाया, टॉप इज इक्वल टू जैसे टी के, और टॉप डॉट जियोमेट्री, जियोमेट्री में क्या हो गया, 400 इंटू 400, फिर टॉप डॉट कॉन्फ़िगरेशन कर देते हैं, कॉन्फ़िगर, और इसका बैकग्राउंड कलर जो होगा वो हो जाएगा ऑरेंज। ओके, फिर top dot okay title, top dot title, और टाइटल मैं दे देता हूँ new window, new window, right. Okay, अब जब बटन के क्लिक पे मैं फंक्शन को कॉल करूँगा, क्या नाम है फंक्शन का, F U N C one. Okay, तो जैसे ही मैंने क्लिक किया ये एक नया विंडो मेरे साथ ये क्रिएट हो गया। जैसे ही मैंने क्लिक किया एक नया विंडो क्रिएट हो गया। ये ये हमेशा क्रिएट होता रहेगा जब जब आप क्लिक करोगे। अगर दोबारा करोगे तो दोबारा क्रिएट हो जाएगा ये, क्योंकि हमने कोई ऑथेंटिकेशन तो लगाई नहीं। ओके, तो अभी हमारा ये काम हो गया। अब अगर इसके अंदर कुछ चीज़ें देनी हो, कोई लेवल देना हो, तो हम क्या करेंगे, यहीं पे देंगे, इसी फंक्शन के अंदर देंगे। तो हम क्या करेंगे, एक लेवल एल नाम से डिफाइन करते हैं। ये है लेवल आपका, और ये लेवल जो है ये कहाँ पे सेट है, टॉप पे, टॉप पे सेट है। एंड then जो इसका टेक्स्ट है ये है न्यू विंडो, न्यू विंडो, जो लेबल है ये कॉन्फ़िगर होगा और कॉन्फ़िगरेशन में यही सब चीज़ें डाल देते हैं, ये वाली control C control V. Background colour हो जाएगा ब्लू, फॉन्ट अल्जेरियन वगैरह वगैरह ठीक रहेगा। और इसको हम कर देते हैं एल डॉट पैक। पैकिंग में हम पैडिंग दे देते हैं कितना, ट्वेंटी का। ओके, तो जब हम इस पर क्लिक करेंगे तो आप देखोगे यहाँ पे एक न्यू विंडो क्रिएट होके आई है, that is ये न्यू विंडो में आई है। ओके, अब इसके अंदर अगर यहाँ पे कोई बटन लगाना हो तो लगाएंगे, तो यहाँ पे ये कंट्रोल सी और यहाँ पे बटन हमने लगा दिया, इसका नाम हमने दे दिया सिंपल बी, बी बटन है, B and again B. Okay, और ये कहाँ पे सेट हो रहा है, टॉप पे, क्योंकि जो सेकंड विंडो का नाम है वो टॉप है, राइट। अब इस पे कोई अगर एक्शन परफॉर्म कराना हो तो हम यहाँ पे एक और फंक्शन बनाएंगे, डिफाइन एक्शन फंक्शन, और यहाँ पे हम बोलेंगे इस बटन पे क्लिक करने पे कि जो लेबल है वो कॉन्फ़िगर हो जाए, और कॉन्फ़िगर क्या करना है, उसका टेक्स्ट कॉन्फ़िगर करना है, टेक्स्ट इज इक्वल टू हो जाए बटन क्लिक्ड, बटन हो जाए क्लिक्ड, राइट। और उसका जो विंडो है, जो टॉप विंडो का नाम दिया गया है, ये भी कॉन्फ़िगर हो जाए, कॉन्फ़िगर हो जाए, और ये हो जाए बैकग्राउंड कलर इसका रेड। ओके, तो हम सबसे पहले क्या काम कर रहे हैं, हमने एक फंक्शन बनाई इस बटन के क्लिक के लिए, जो ये हमारा क्लिक हेयर वाला बटन है, इसके लिए हमने फंक्शन वन बनाई। फंक्शन वन के यहाँ क्या काम कर रहा है, एक नया विंडो क्रिएट कर रहा है, राइट। नई विंडो क्रिएट कर ली हमने। उसके बाद अब जो अंदर में हमने जो बटन सेट किया है ये यहाँ पे, ये क्या हम कम, काम करेगा, ये फंक्शन वन पे काम करेगा नहीं, यहाँ पे हम लगाएंगे एक्शन। बटन का जो ये है उसको ग्रीन कर देते हैं और यहाँ पे कर देते हैं second button, second button कर देते हैं, राइट। अब हम इस पर क्लिक करेंगे तो ये सेकंड बटन आ गया मेरा, सेकंड बटन। तो क्लिक here के लिए जो फंक्शन काम कर रहा है फंक्शन वन, और जो सेकंड बटन है उसके लिए जो फंक्शन काम कर रहा है एक्शन। तो एक्शन क्या काम कर रहा है कि बटन क्लिक्ड, बटन पे जब क्लिक करेंगे तो हमारा लेवल जो है ये बटन क्लिक्ड आ जाएगा और टॉप जो है वो रेड हो जाएगा, ये ऐसा कुछ हो जाएगा, राइट। बट ये जो प्रोग्राम है ये कुछ ज़्यादा सा मतलब कॉम्प्लिकेटेड होता जाएगा, तो इसके लिए हम एक फंक्शन बनाएंगे। जैसे मान लीजिए हमने कोई फंक्शन बनाई, तो हम यहाँ पे क्या काम कर रहे हैं, इस सबको उठाते हैं यहाँ से कंट्रोल एक्स करके, कंट्रोल एक्स करके हमने उठाया और इसको हमने कहीं और पे सेव कर लिया, जैसे कंट्रोल we कर दिया। यहाँ से ये फंक्शन हटा देते हैं, ये यहाँ पे ये सारी एक लाइन पे आ जाएगी। फिर हमने लेबल बनाई, लेबल लेबल, फिर फंक्शन, ये ठीक है, फंक्शन यहाँ पे हो रहा है ये तीनों को, राइट। अब इसको हम सेव करेंगे और इसको सेव करेंगे हम जी you I to नाम से, जी you I to नाम से, और ऊपर हम लिखा लिखेंगे from tkinter import star, right. उसके बाद हम क्या काम करेंगे, हम एक फंक्शन बनाते हैं, ये सारा कुछ ये हमने यहाँ पे काम कर लिया। अगर इसको सिंपली मैं करके देखूँ तो यही काम होगा, ये वाला जो पहले हो रहा था, राइट। बट अब मुझे क्या काम करना है, एक ही प्रोग्राम के अंदर सारा कोड लिखने से वो कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगी। तो यहाँ पे मैं एक फंक्शन बनाऊंगा कोई भी, जैसे इंपोर्ट फंक्शन, इंपोर्ट वन दे दो क्योंकि इंपोर्ट ऑलरेडी इसका एक कीवर्ड है। और यहाँ पे मैं इंपोर्ट करूँगा किसको, उस फाइल के नेम को जो हमने वहाँ पे सेव किया, that is G U I, उसका नाम क्या दिया हमने, G U I two, G U I two, तो G U I underscore two, okay. यहाँ पे फंक वन के जगह पे आ जाएगा इंपोर्ट, इंपोर्ट वन हो जाएगा। अब जब हम इस पर क्लिक करेंगे तो देखो आप यहाँ पे एक नया विंडो क्रिएट हुई, नई विंडो क्रिएट हुई। और नई विंडो जो क्रिएट हुई है ये क्या है, वही काम कर रहा है। तो इससे क्या होगा, आपकी कॉम्प्लिकेशन कम हो गई। यानी आप जब लॉगिन और रजिस्ट्रेशन पेज हम आगे जब बनाएंगे तो उसमें हम लॉगिन पेज अलग बनाएंगे एक फाइल में, रजिस्ट्रेशन फाइल पेज अलग बनाएंगे और उसको हम फाइल को ऐसे हम इंपोर्ट करेंगे, राइट। इसको हम बोलेंगे इंपोर्ट, मॉड्यूल को इंपोर्ट करना। तो आज के वीडियो के लिए इतना ही रखते हैं। Thank you.